आपने इस गाने को क्यों लिखा और इस गाने में क्या भाव रखें आपने? देखिए इस गीत को हमारे पुझे गुरुदेव रामभद्रचार्य जी ने बहुत पहले रचा था और लोगों ने इतना सरा है, आज की समय में जहाँ इंस्टाग्राम पर हिंदी गानों पर रील्स बनाया जाते हैं कम कपरे पहन कर लड़के डान्स करती हैं और इस समय में इस गाने का इंस्टाग्राम पे ट्रेंडिंग जाना ये मेरे लिए व्यक्तिगत रूप से बहुत बड़ी उपलब दिया। सच भी जब मैं इस गीत को रिकॉर्ट करी थी मुझे अंदाजा नहीं था कि इतने बड़े हस्ती के हाथ हो इस गाने का लॉंचिंग होगा। क्या भाव रखें आपने। चाहूंगा कि दो लाइना पिस गाने को सुना है और साथी साथ उसके अर्थ को भी बताए। अर्य त्रेभूवन वेदेत हो त्रेभूवन वेदेत अवध जय करनवा बड़ा नीक लागे। राघव जी के गउँवा बड़ा निक लागे। दश्रत पीता जहा कौशल्या जी मैया भारत लखान रिपू हाल भन भैया कि राम नाम रटे जहां हो। राम नाम रटे जहां कोईलया कौवा बड़ा नीक लागे। बड़ा नीक लागे राघव जी के गउँवा बहुत ही प्यारा गीत है और आपने इसको गाया है केंद्रिय मंत्रिय स्मृतिय अरानी पहुँची थी। क्या कहेंगे उसको लेकर कि आपके गाने को लेकर इतना बढ़ा बढ़ा नीक है। सच में जब मैं इस गीत को रिकॉर्ड करी थी मुझे अंदाजा नहीं था कि इतनी बड़े हस्ती के हाथ हो इस गाने का लाउंचिंग होगा। लेकिन कहा जाता है कि राम ने चाहां मैंने इस गीत को रचार लाउंचिंग हुआ मुझे बहुत खुशी हो रही है। इस माध्यम से पारंपुरी गीतों को बढ़ावा मिलता है अच्छे गीत को बढ़ावा मिलता है और मैं बहुत बहुत आभार वेक्त करना चाहूंगी कि उन्होंने इस प्रोजेक्ट के लिए अपना समय निकाला और मेरे लिए आशिर आशिरबाद के रूप में इस पशन रहे हैं पसंद करने एक मैंने गीत गाया था अर्या जो जानक पूर में माडवा बड़ा सोहां वान लागे सीता के चड़हला हरा दिया मनभावन लागे और लोगों ने इतना सरा है आज की समय में जहां इंस्टाग्राम पर हिंदी गानों पर रिल्स बनाया जाते कम कप्रे पहन कर लड़का डांस करती हैं और इस समय में इस गाने का इंस्टाग्राम पर ट्रेंडिंग जाना यह मेरे लिए व्यक्तिगत रूप से बहुत उपलब दिया, तो ऐसे गीतों से ताकत मिलती है, और लोगों ने इतना प्यार दिया है, पुराने राम जी और सीता जी को लेकर, मैंने जितने भी प्रशंग गाए हैं, सभी को लोगों ने बड़ा दुलार दिया है, और मैंने सोचा कि इस गीत को प्राण प्रतिस्था से सु अब कुछ दिन नहीं हो सकता है गाने के लिए, लाने के लिए, तो इसलिए मैं लेकर आई, अभी कुछ दिनों पहले ही स्वाती मिस्डा का जो गाना आया था, राम आएंगे तो अंगना सरौंग, ये गाना भी खूप वायरल हुआ था, तो क्या लगता है कि जो अभी आप गाना जो आप गा रही है, कि बरानिक लागे राम जी के गुवा, तो लगता है कि ये भी गाना वायरल होगा, क्योंकि राम से रिलेटेट ये गाना है, और अभी तो पुरा देश राम मै हो गया है, बिलकुल, पुरा देश का वातावरन राम मै हो चुका है, और सभी लोग अपने आपको राम चंद्रजी से जुडाओं महसूस कर रहे हैं ऐसा लग रहा है कि यह हमारी पॉस्टनल एचिब्मेंट है हमारी व्यक्तिगत उपलब्धी है तो यह गीत भी लोगों के बीच जाएगा और बड़ा प्यार मिलेगा इसलिए कि अभी तक जितनी लोगों ने आया है राम आएंगे या राम आचुके हैं लेकिन राम जी का गाओं कितना प्यारा है क्या वहां की संस्कृति है क्या आज भी वह परंपरा है कि दसरजी वहां पिता तो उस गाने में अपने बिल्कुल अरा भी सभी लोग यूटूब चैनल पर यहीं सर्च कर रहे है कि आ कैसी है आयोध्या का जो निर्मान है उसकी सुंदर जहलक कैसी है आगे आपसे बातचीत करूंगा इससे पहले मैं चाहूंगा कि आप एक दो गाना जो है राम जी के लिए और सुनाए हमारे दर्शक क्योंकि आपकी आवाज बहुत अच्छी है और सुनने में मुझे भी अचय संद्र जी को जारी अलग नहीं अलग चीज ओ गया गारी अलग गारी हम नहीं के यह गावल जाला तो महीलाये गाती है के राम जी जा Даже कि रामजी से पूछे जनक पुर के नारी बता दम बवा लोगवा देत का ही गारी हम तो से पूछिला हे धनुधारी कि ये गुभाई गोर कही अर ये गुभाई गोर कही गुभाई कारी मनिसाद एक सवाल मेरा आप से आपके लिए प्रस्टनल रहेगा अभी के दोर में लोग जादातर रोमेंटी गाने हैं तो आपने ये रास्ता क्यों चुना देखिए ऐसा नहीं है कि लोग गीत में जुमने वाले जुमाने वाले गीत कम हैं या फिर श्रिंगारस यानी की रॉमांटिक सॉंग है मैंने उन सब गीतों को भी गाया है लोग गीत इसलिए चुना क्योंकि मैंने सुरू से देखा था कि लोगों का जुडाओ बहुत अलग रहता है लोगों के मन में इक अलग भाव रहती है और अभी का जो समय है लोग अपनी संस्कृति को छोड़ करके अपनी कल्चर को कि कहा के पी अरमती है कहा के कुदार है कहा के पांच सुहागिन माटि कोडे झास है कहा के पांच सुहागिन तो जब जो लोग भारत में रह रहे हैं अपने गाउं को छोड़ करके किसी अन्या राज में हैं उनका तो आश्यरबाद मिलता ही है जो लोग विदेश चले गए हैं विशेश रुप से उनका अश्यरबाद आया कि मनीशा आपने इस गीत के मादेम से हमारी गाउं की याद दिला दी और हम सब महसूस करते हैं कि हम सब कितने दूर आ गए हैं अपनी परंपरा से अपनी संस्किती से मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि सभी वर्ग के लोग मेरे गीतों को सुनते इवन यूथ हमारे गीतों को सुनकर के मिट्टी से जुडाव मैसूस करते हैं इससे बड़ी और कुछ बात नहीं हो सकते सभी मैं इस वीडियो का स्मापती आपके काकड़ी घाने से गना चाहूँगा ही काना और सो जाओं है कि वहां पे शादी के ऊपा अपरांथ भी दुल्हा को कूछ निकर्फा जा जाता है उसका एक विश्यश चीज होता था कि Нिरिक्षण किया जाता था कि इनका बात बेओहर कैसा इंका संगnd साधी के बाद कैसे पता चले गए यह मेरी मेटिंग को。 Kैसे खुश रखेंगे तो महिलाय ना उनको जो सीता माता की बहने थी जो सक्षिया थी वो रिजाती हैं और क्यासे कहती हैं एपाउना यही मिधिले मेरा हुना यही मिधिले मेरा हुना जवने सुखवा ससुरारी में तवने सुखवा कहुना एपाउना यही मिधिले मेरा हुना रोज सबेरे उबटन मलके इतर से नहवाईब एक महीना के भीतर करिया से गोर बनाईब जोठे कहत ना बानी तनिको अर मोकाई गोदे हुना एपाउना यही मिधिले मेरा हुना एपाउना यही मिधिले मेरा हुना चलिए दो देखें इस वक्त हमारे साथ लोग गाई का थी और इनके आवाज में इनके मीठे आवाज में लोग गाने को सुना